Hello everyone and welcome to Let's Do It. तो आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे HPSSC का Previous year paper और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इंडियन पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपकी आने वाले हर एक Exam में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर जाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 88 के साथ। देखिए क्वेश्चन है, Which of the following features of the Constitution of India resemble the American Constitution? भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण अमेरिकी संविधान से समानता रखता है? तो ये कौन सा लक्षण है? ये है एक लिखित संविधान। ये जो लक्षण है ये अमेरिकी संविधान से समानता रखता है। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, अगर आपसे पूछ लें कि ये जो फंडामेंटल राइट हैं यानी कि मौलिक अधिकार जो हैं ये हमने किस देश के संविधान से लिए हैं, तो ये हमने लिए हैं अमेरिका के संविधान से। और इसी के साथ साथ न्यायपालिका की स्वतंत्रता जो है वो भी हमने ली है अमेरिका के संविधान से। ठीक है, एकल नागरिकता की अगर हम बात करें, सिंगल सिटीजनशिप की, ये जो अवधारणा है ये हमने कहाँ से ली है? ये हमने ली है ब्रिटेन के संविधान से। इसी के साथ साथ में सरकार का संसदीय स्वरूप जो है या संसदात्मक शासन प्रणाली जो है ये हमने ली है, ये भी हमने ली है ब्रिटेन के संविधान से। तो ये पॉइंट्स भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who adopted the Constitution of India on the 26 November 1949? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को स्वीकार किया था। किसने स्वीकार किया था? भारत के लोगों ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को स्वीकार किया था। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which article of the Constitution allow the centre to form new state? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्र को नए राज्य का निर्माण को अनुमत करता है? तो ये कौन सा अनुच्छेद है? ये है अनुच्छेद 3। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर है। देखिए भारतीय संविधान के भाग एक में, भाग एक में अनुच्छेद 1 से लेकर के 4 तक जो है संघ और उसके राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। ठीक है, और भारतीय संविधान के भाग 2 में जो है अनुच्छेद 5 से लेकर के 11 तक किसका वर्णन है? नागरिकता का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following presidents of India was also Secretary General of Non-Aligned Movement from some period? निम्न में से भारत के कौन से राष्ट्रपति कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन का महासचिव भी थे? तो ये कौन राष्ट्रपति थे? ये थे ज्ञानी जैल सिंह। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ज्ञानी जैल सिंह जो कि भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं, ये कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी रह चुके हैं। ठीक है, अच्छा आपसे ऐसे पूछ लें कि भारतीय संविधान के पहले राष्ट्रपति कौन थे, तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर बी की अगर हम बात करें वीवी गिरी की, तो वीवी गिरी जो थे इनके निर्वाचन केस में दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी। और इसके अलावा अगर हम बात करें ऑप्शन ए की डॉक्टर एस राधाकृष्णन की, तो ये जो हैं ये दो बार उपराष्ट्रपति और एक बार राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित किए जा चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92 है, Which of the following is not a parliamentary committee? निम्न में से कौन सी एक संसदीय समिति नहीं है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर है, अनुदान मांग समिति। ये जो है एक संसदीय समिति नहीं है। बाकी इसके अलावा लोक लेखा समिति हो गया, लोक उपक्रम समिति हो गया और आकलन समिति, ये सभी जो हैं ये संसदीय समितियाँ हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें लोक लेखा समिति की, जिसे कि हम कमेटी ऑन पब्लिक अकाउंट्स के नाम से भी जानते हैं, इसकी अगर हम बात करें यानी कि लोक लेखा समिति की, देखिए लोक लेखा समिति जो होती है ना, इस इसे हम प्राकलन समिति की जुड़वा बहन के नाम से भी जानते हैं, लोक लेखा समिति को। और इसमें जो रहते हैं, इसमें टोटल 22 मेंबर रहते हैं, जिसमें 15 मेंबर जो रहते हैं ये लोकसभा के रहते हैं और इसमें 7 मेंबर जो रहते हैं ये राज्यसभा के रहते हैं, ठीक है। और इसके ये जो मेंबर रहते हैं ये एक वर्ष के लिए चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the chief justice of India can be removed by the, Bharat के मुख्य न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। देखिए भारत के मुख्य न्यायाधीश को जो है संसद के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। ऑप्शन सी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए इसके अलावा अगर आपसे पूछ लें कि जो ये जो न्यायाधीश होते हैं इनकी नियुक्ति कौन करता है, तो नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति, ठीक है। और देखिए उच्च न्यायालय के जो उच्च न्यायालय जो है ना, इसमें एक मुख्य न्यायाधीश और तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं, ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who is responsible for the observance of the rules of business of the states government in India? Bharat में राज्य सरकार के कार्यकलापों में नियमों के अनुपालन के लिए कौन उत्तरदायी है? तो कौन उत्तरदायी रहता है? वो रहता है chief secretary of the state government, यानी कि राज्य सरकार के मुख्य सचिव। Option number D right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following state has minimum number of members in their legislative assembly? निम्न में से किस राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे कम है? देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश की जो विधानसभा है उसमें सदस्यों की संख्या रहती है साठ। सिक्किम की विधानसभा की अगर हम बात करें तो इसमें विधानसभा सदस्यों की संख्या रहती है बत्तीस। गोवा की अगर हम बात करें तो इसकी विधानसभा सदस्यों की संख्या रहती है चालीस। और त्रिपुरा की अगर हम बात करें तो इसमें संख्या रहेगी साठ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिक्किम, ठीक है। सिक्किम की, सिक्किम राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे कम है, सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following was an associate state of India before becoming a full fledged state? निम्न में से कौन सा पूर्ण राज्य बनने से पूर्व भारत का एक संबंध राज्य था? तो ये कौन सा राज्य था? ये था सिक्किम, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इसका राइट आंसर है। देखिए अगर आपसे ऐसे पूछें कि सिक्किम राज्य का गठन कब हुआ था, तो सिक्किम का गठन जो था 26 अप्रैल, 26 अप्रैल 1975 को सिक्किम का गठन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97 है, A proclamation of national emergency automatically suspends. राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसे स्वतः स्थगित करता है? तो किसे करता है? स्वतंत्रता के अधिकार को, यानी कि right to freedom. Option number A यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए, भारत के संविधान में तीन तरह के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। आर्टिकल 352 में, आर्टिकल 356 में और आर्टिकल 360 में जो है तीन तरह के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आर्टिकल 352, 356 और 360 में किस किस तरह के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, territorial water of India extend up to how many nautical miles. Bharat का सीमांत सीमांत अंतर्गत जल क्षेत्र कितने नॉटिकल मील तक विस्तारित है? तो कितने नॉटिकल माइल तक है? यह है बारह नॉटिकल माइल तक। So option number B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UPSC submits its annual report on its work to. UPSC अपने कार्यों की वार्षिक विवरणी किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? तो यूपीएससी जो रहता है ये अपने कार्यों की वार्षिक विवरणी जो है राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करता है। सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोस पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।